So hello everyone, G I C R E को लेकर एक न्यूज़ आ रही है, एफ पी ओ को लेकर यहाँ पर न्यूज़ आ रही है। सो आगे डिस्कस करेंगे इस बारे में क्या न्यूज़ है, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए, आज तो इस शेयर में कुछ खास तेज़ी देखने को नहीं मिली है और फाइव डेज़ में भी यहाँ पे कुछ खास रिटर्न्स इस शेयर के नज़र नहीं आ रहे हैं। वन मंथ में सही रिटर्न्स है nine percent, past six month में आप देखेंगे five point three eight percent returns हैं। सो रिटर्न्स ये मतलब ज़्यादा अच्छे भी प्रोवाइड नहीं कर रहा है। ऑल टाइम में देखा जाए यहाँ पर कुछ खास रिटर्न्स नहीं हैं, zero point eight one percent मतलब कुछ भी रिटर्न्स इसने प्रोवाइड नहीं किए हैं। चलिए बात करते हैं न्यूज़ क्या है, बट उससे पहले आप लोग हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर हमने टोरेंट फार्मा का शेयर दिया था और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए देखते हैं न्यूज़ क्या है। सो यहाँ पर आप देखेंगे जो न्यूज़ आ रही है, government to sell six point seven eight percent stake in G I C R E. यहाँ पर मतलब ऑफर फॉर सेल आ रही है गवर्नमेंट, देख रहे हैं आप। ऑफर फॉर सेल मतलब ऐसे बोल सकते हैं हम, I P O आता है जैसा I P O, तो उसमें सरकार क्या करती है, अपनी कंपनी डाइल्यूट करती है। फर्स्ट टाइम यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होता है कंपनी का, स्टॉक मार्केट में लिस्टेड होती है, सो वहाँ पर हम I P O लाते हैं, मतलब गवर्नमेंट अप या कोई भी कंपनी I P O लाती है। फिर उसके बाद सेकंड टाइम यहाँ पर वो अपने स्टेक डाइल्यूट कर रही है। जैसे गवर्नमेंट के पास इसके अस्सी के अराउंड होंगे, शायद से अस्सी परसेंट के अराउंड स्टेक है इस शेयर के, जी आई सी आर ई के। गवर्नमेंट स्टॉक है ये, आपको पता ही होगा। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ओ एफ एस ला रही है, मतलब कुछ परसेंट स्टेक यहाँ पर अस्सी परसेंट के अराउंड ही है, मे बी आप लोग चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो अस्सी परसेंट में से गवर्नमेंट फिर से यहाँ पर six point seven eight percent के स्टेक यहाँ पर सेल कर रही है, बेच रही है, ऑफर फॉर सेल ला रही है। मतलब दोबारा यहाँ पर I P O की तरह ही यहाँ पर ऑफर फॉर सेल होता है। सो गवर्नमेंट ने प्राइस रखा है three hundred ninety five rupees का और ये शेयर ट्रेड कर रहा है फोर हंड्रेड ट्वेंटी, हाँ फोर हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड ये ट्रेड कर रहा है। तो ऐसे में यहाँ पर स्टॉक के प्राइस डाउन आने की पॉसिबिलिटी नज़र आ रही है। चलिए बात करते हैं हम डायरेक्टली यहाँ पे इसके support level and resistance level के बारे में। आप देख रहे हैं वैसे फोर हंड्रेड ट्वेंटी वन के अराउंड हुई है इसकी क्लोजिंग आज, थोड़ा एक रुपये ज़्यादा है, ठीक है। Three hundred ninety five rupees के अराउंड यहाँ पर गवर्नमेंट इसको सेल करना चाह रही है। पूरा यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए नहीं है कि वही यहाँ पर अप्लाई करेंगे, यहाँ पर काफ़ी नॉन रिटेल इन्वेस्टर्स भी अप्लाई करेंगे। गवर्नमेंट ने बता रखा है, ठीक है, कौन कौन कितना परसेंट यहाँ पर बाय करने का सोच सकता है, कितना परसेंट मतलब रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए यहाँ पर बोला गया है, गवर्नमेंट ने बता रखा है। और हमारे लिए, हम जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए ये थर्सडे को ओपन होगा, ठीक है, मतलब गुरुवार को ये ओपन होगा।
अभी बात कर लेते हैं यहाँ पर, कल वैसे थोड़े गिरावट के चांसेस नज़र आ रहे हैं, एक दो कैंडल यहाँ पे फॉर्म हो सकती है, ठीक है, क्योंकि three hundred ninety five rupees के अराउंड ये शेयर सेल करने वाले हैं, कुछ शेयर कुछ परसेंट। तो ऐसे में जो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है ये three hundred sixty eight rupees के अराउंड नज़र आ रहा है और इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस इसकी four hundred forty two rupees के अराउंड नज़र आ रही है। अगर ये share G I C R E का शेयर अगर इसके अबाव सस्टेन करता है, मतलब four hundred forty two rupees के अबाव चार सौ बयालीस रुपये के ऊपर अगर ये सस्टेन करता है, क्लोजिंग कैंडल दे देता है, तब इसका जो टारगेट हो सकता है ये आपको फोर हंड्रेड सेवेंटी का टारगेट मैक्सिमम दिखा सकता है। एंड इसके अबाव भी अगर सस्टेन करता है तो फाइव हंड्रेड प्लस तक भी जाता हुआ दिख सकता है in mid term perspective. So अपने रिस्क में आप लोग इस शेयर में बाय करने का सोच सकते हैं या एफ पी ओ के लिए अप्लाई करने का भी सोच सकते हैं। गवर्नमेंट का स्टॉक है और इंश्योरेंस कंपनी से रिलेटेड है, सो ऐसे में एक इंश्योरेंस स्ट्राइक भी, एक इंश्योरेंस शेयर भी आप लोग अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने का सोच सकते हैं। I hope आपको वीडियो समझ आई होगी, पसंद आई होगी। Thanks for watching.